Hey guys, very good morning to all of you. You are watching SUCCESS IQ. आज है ट्वेंटी फोर्थ ऑफ September. आज का जो भी इंपॉर्टेंट vocab है सारा का सारा The Hindu के एडिटोरियल सेक्शन से कवर किया गया है। अप्रॉक्स ट्वेंटी vocab Daily का रहता है। हार्डली फोर टू फाइव मिनट का वीडियो। अगर आप और ज़्यादा टू एक्स फोर एक्स पे करके देखिएगा तो दो से तीन मिनट में एकदम पूरा निपट जाएगा। चलिए शुरू करते हैं एक पॉजिटिव कोट के साथ, जिसमें ये बताया गया कई बार क्या होता है ना कि हम पैसे के पीछे भागना शुरू कर देते हैं ना, स्टॉप चेजिंग द मनी, है ना। पैसे के पीछे जब भागना शुरू करते हैं ना, उस समय मतलब कुछ नहीं होता यार, ज़्यादा पैसा नहीं कमाते। लेकिन अगर आप पैशन को फॉलो करते हैं ना, पैशन के पीछे भागते हैं ना, सक्सेस ज़रूर आपके पॉकेट में होगा, है ना। तो इसलिए अपने पैशन को फॉलो करो यार, ये तो बात एकदम पूरा फिक्स है, है ना। पैशन के साथ एकदम पढ़ाई करो एकदम, तब जो सफलता मिलेगा ना, तब एकदम सब कुछ सही हो जाएगा। चलिए शुरू करते हैं। इसी के साथ सबसे पहला जो वर्ड है कन्फाउंड। कन्फाउंड क्या एक वर्ब है जिसका मतलब होता है टू कंफ्यूज और सरप्राइज समबडी, मतलब किसी को घबरा देना, एकदम अचंभित कर देना, अस्त व्यस्त कर देना बोलते हैं ना, उसको कन्फाउंड कहा जाता है। रिस्ट्रेंट जो कि है एक नाउन जिसका मतलब होता है नियंत्रण, मतलब कंट्रोल में करना, मेजर और condition that keep someone something under control, मतलब किसी इस तरह से नियम कानून कुछ बन जाना ना ताकि सब कुछ अपने अंडर कंट्रोल हो जाएगा एकदम, है ना, अपने बस में कर लेना, अरे है, है ना। मिशैप, मिशैप जो है एक नाउन है जिसका मतलब दुर्घटना, एक्सीडेंट जो हो जाता है ना, एन एक्सीडेंट और अनलकी इवेंट भी हो जाता है कई बार, हम नहीं सोचे, मतलब घटना हो ही जाता है इस तरह का जो कि नहीं सोचे रहते हैं ना, उसको मिशैप कहते हैं। अनहोनी भी बोलते हैं इसको। विप्लैश जो कि है एक नाउन जिसका मतलब होता है neck injury caused by sudden forward movement of upper body, specially in car accident. मान लीजिए कार एक्सीडेंट वगैरह होता है ना, तो उसमें अचानक नहीं होता है, गर्दन में मोच वगैरह कुछ आ जाता है, ठीक है, उसको मतलब शरीर के ऊपर वाला जो पार्ट होता है ना, आधा शरीर का जो ऊपर वाला जो पार्ट होता है, जैसे मान लीजिए ये आपका गर्दन वाला, मतलब ये वाला जो ऊपर वाले पार्ट में अगर मोच आ जाता है, इंजरी हो जाता है ना, उसको विप्लैश कहा जाता है। इंटरेज जो कि है एक नाउन आ, जिसका मतलब होता है group of people who travel with an important और फेमस पर्सन, बोलते हैं ना, एकदम पूरा जो रैली होता है तो रैली में एकदम पूरा ये सब तो कचरा पचरा भरा एगो मेन आदमी रहता है, नेताजी चलते हैं साथ में, कोई एक्टर रहता है, कोई फेमस लोग रहता है, उसके साथ देखते हैं कितना ज़्यादा एकदम जन सैलाब होते रहता है, एकदम एक आदमी के साथ बहुत सारा एकदम घंट बिसंड पूरा सब जा रहा है, उसको इंटरेस्ट कहा जाता है, है ना। क्लटर जो कि एक नाउन है जिसका मतलब होता है large number of confusing information, खाली कंफ्यूजन एकदम पजल वाला जो इन्फॉर्मेशन रहता है ना, किसी को समझ में ही नहीं है जल्दी से, है ना, उसको क्लटर कहा जाता है। स्वेप्ट असाइड जो कि एक फ्रेजल वर्ब जिसका मतलब होता है to treat something as not important और इग्नोर, मतलब किसी को सिंपल सा बात है इग्नोर करने लगना, मतलब या फिर इस तरह से व्यवहार करना ना ताकि वो लगे कि अरे इसका तो कोई वैल्यू ही नहीं है, इसका कोई ज़रूरत ही नहीं है, उसको मतलब एकदम साइड में रख देना। सिंपल सा फंडा है, किसी को साइड में आप कब रख देते हैं, जब उसका ज़रूरत कम आपको लगता है ना, उसको स्वेप्ट असाइड कहा जाता है। फेंस्ड ऑफ, फेंस्ड ऑफ एक फ्रेजल वर्ब है, इसका मतलब होता है to separate someone और समथिंग समथिंग एल्स फेंस। सिंपल सा बात है, जैसे मान लीजिए अगर इतना दूर अगर हम सर्कल घेर देते, इसका मतलब क्या होता है, इस सबसे ना ये कुछ खास है, अलग है, हट के एकदम पूरा सेपरेट कर दिए हैं। ये वाला जो पार्ट है ना तिवारी बाबू का है, ये अलग है, सेपरेट है, उसको फेंस्ड ऑफ कहा जाता है, है ना। या फिर कोई घटना हो जाता है ना, हाँ, जैसे मान लीजिए किसी का मौत वगैरह हो जाता है तो नहीं आता, पुलिस आता है इतना दूर ये पूरा घेर देता है, मतलब सेपरेट एकदम पूरा कर देता है ना, इतना दूर कोई नहीं आ सकता है, फेंस्ड ऑफ होता है। डिस्क्रिमिनेशन जो कि है एक नाउन जिसका मतलब होता है कोई भेदभाव करने का जो तरीका होता है ना, ट्रीटिंग वन पर्सन और ग्रुप वर्सन देन अदर। मान लीजिए ए के साथ हम प्यार से बात कर रहे हैं, बी के साथ ना लात से बात कर रहे हैं, अलग थोड़ा भेदभाव है ना, गाली गलौज कर रहे हैं, डिस्क्रिमिनेशन कहा जाता है उसको। कोई सेशन पसंद आ रहा है ना, जरूर आप इसको शेयर करें, चैनल पे पहली बार है ना सब्सक्राइब करके सपोर्ट कर सकते हैं, है ना। ब्रीच जो कि है एक वर्ब जिसका मतलब होता है जो नियम कानून को तोड़ देता है ना, टू ब्रेक एन एग्रीमेंट या फिर लॉ, ठीक है, समझौते कानून आदि का उल्लंघन जो करता है ना, ठीक है, उसको ब्रीच कहा जाता है। डिस्क्रिमिनलाइज जो कि एक वर्ब जिसका मतलब है स्टॉप ट्रीटिंग एज इलीगल और एज क्रिमिनल ऑफेंस के तरह है ना किसी के साथ ट्रीट करना, मतलब उसको आ, मतलब ट्रीट जो करते हैं ना उसको रोक देना एकदम, स्टॉप ट्रीटिंग है ना, स्टॉप ट्रीटिंग एज इलीगल रूप में है ना, या फिर क्रिमिनल ऑफेंस के रूप में किसी के साथ जो मतलब ट्रीट करते हैं उसको रोक देना, उसको डिस्क्रिमिनलाइज कहा जाता है। परवर्सली जो कि है एक वर्ब एडवर्ब है जिसका मतलब होता है in a way that is strange and not what most people would expect, मतलब इस तरह से व्यवहार करना ना जो कि लोग सोचा ही नहीं रहता एकदम, है ना, what most people would expect एकदम, मतलब इस तरह से थोड़ा सा व्यवहार करना एकदम। और नेक्स्ट है यहाँ पे स्ट्रिंजेंट जो कि है एक एडजेक्टिव जिसका मतलब होता है एक्सट्रीमली लिमिटिंग और डिफिकल्ट सेवर, सख्त कठोर जो रहता है ना एकदम, आ, उसको स्ट्रिंजेंट कहा जाता है। और हैवक जो कि एक नाउन जिसका मतलब होता है वाइड स्प्रेड डिस्ट्रक्शन, हर तरह एकदम तबाही बर्बादी, एकदम बाढ़ उड़ आ जाता है, भूकंप आ जाता है, तो उस तरह का वाइब्स आता है ना, उसको हैवक कहा जाता है। रैम्पेंट जो कि है एक एडजेक्टिव जिसका मतलब होता है एग्जिस्टिंग और spreading everywhere in a way that is very difficult to control, मतलब इस तरह से तितर बितर फैल जाना है ना ताकि उसको कंट्रोल करना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल रहता है, या फिर अनियंत्रित रूप से सर्वत्र विद्यमान हो जाना, एकदम पूरा हर जगह पूरा फैल जाना, उसको रैम्पेंट कहा जाता है। ग्रूसम जो कि है एक एडजेक्टिव आज इसका मतलब होता है एक्सट्रीमली अनप्लीजेंट या फिर शॉकिंग, भयानक वाला जो रहता है ना, वाइब्स आता है, मतलब इतना ज़्यादा शॉकिंग वाला। शॉकिंग क्या होता है, सुनिए कि अजीब लगता है एकदम पूरा, उसको ग्रूसम कहा जाता है। और डिसेंट जो कि एक वर्ब जिसका मतलब होता है असहमत होना। मान लीजिए किसी से आप कोई बात करते हैं ना, उससे आप असहमत होते हैं, उसके मतलब पॉइंट टू पॉइंट ये बात ही नहीं हो पाता, मतलब to disagree with the other people about something, किसी मैटर को लेकर के आप डिसएग्री हो जाते हैं, उसको डिसेंट कहा जाता है। और ये गाइस ये आज का सेशन कैसा लगा आप लोग कमेंट में लिख के ज़रूर बताएं। जो पहली बार देख रहे हैं उनसे रिक्वेस्ट है प्लीज़ चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन पर क्लिक कर लें, घंटा दबाना ना भूलें। चलिए बाय बाय, टेक केयर।